माफिया डॉन मुक्तार अंसारी के वकीनों की ये टोली बहुत संगीन इल्जाम लगा रही है इल्जाम ये कि मुक्तार अंसारी को जेल में मानने की कोशिश हो रही है मुक्तार अंसारी को खाने में स्लो पॉईजन दिया गया है जेल में उसके साथ कभी भी कोई भी अनहोनी हो सकती है क्या आपको भी लगता है कि जेल के अंदर उनके साथ कुछ अनहोनी हो सकती है किसी समय मैं बैठा बात कर रहा हूं मेरे साथ हो सकती है मुखतार अंसारी के सार्थ लगातार हो रही है लेकिन हमारा ये कहना है कि मौत का दिन निश्चित है यातनाएं आप दे सकते हो पीडा आप पहुचा सकते हो छटी आप पहुचा सकते हो फर्जी एम्बुलन्स केस में बारा बंकी की MPML कोट में गुर्वार को जो मुखतार अंसारी पेश नहीं हुआ और उसके वकील ने अदालत में ये प्राथना पत्र दे कर कहा कि मिलोड मुखतार अंसारी को धीमा जहर दे कर मारा जा रहा है तो चर्चा का बाजाद करबा गया कि आखिर मुखतार की जान का दुश्मन कौन बन गया क्या जेल में ही डॉन का ड़म निकल जाएगा यूपी की बांदा जेल में बन माफिया डान उनसारी ने इक बार फिर से अपनी जान का खत्रा बताया है उसने कोट में प्राथना पत्र दे कर ये कहा है कि उसे जेल में खाने में जहर दे कर हात्या की साजी स्रची जा रही है स्लोप वाजन की वज़े से उसकी तबीयत लगाता और बिगरती जा रही है पुरे सरीर की नसों में दर्ध हो रहा है हाथ पाओ ठंडा पड़ता जा रहा है घपड़ा हाथ होती जा रही है माफिया डाउन को डर क्यों लगने लगा, इसकी असल वज़ा क्या है, यह जानने के लिए तफ्तीश को आगे बढ़ाएं उससे पहले मुक्तार के वकील की तरफ से फोट में दिये गए उस अप्रिकेशन पर नज़र डाल लेते हैं, जिसमें दावा किया गया है, कि 19 मार्च की रात को मुक्तार की खाने में जहीला पदार्त मिला कर दिया गया, जिससे मुक्तार के हालत इतनी बिगड़ गई कि लगा मौत हो जाएगी, बांदा जेल में मुक्तार अंसारी की जान पर खत्रा बढ़ गया है, मुक्तार अंसारी को जेल के 20 साल होने वाले हैं, मगर हमेशा अपनी मूशों पर ताव देने वाले मुक्तार के हावभाव अब बदले हों, उसके चेहरे की रंगा तुल गई है, मुक्तार की हालत ऐसी हो गई है कि वो अपनी बैरत में मात्य को पकड़ कर सिर्द जुका कर बैठा रहता है, रमजान का महीना चल रहा है, लहाजा दिन में तो मुक्तार अंसारी रोजा रखता है, लेकिन रात के खाने को लेकर वो इतना डरा है कि खाना छोड़ने पर ही अड़ा है, मुक्तार की तरफ से जब कोर्ट में स्लो पॉईजनिंग का रोप लगाया गया और जेल में सुरुक्षा की मांग की गई, तो बांदा जेल के डिप्टी जेलर वीडियो कानफरेंसिंग के जरीए कोर्ट में हाजिर हुए, सुनवाई के दोरान जेलर ने मुक्तार अंसारी के बिमार होने की पुष्टी को की, लेकिन स्लो पॉईजनिंग के आरोपों को सिरे से खारिश कर लिया, लेकिन स्लो पॉईजनिंग को लेकर मुक्तार के आरोपों की फैरस लंबी थी, मुकतार के वकीरों ने भी यही आरोप लगाया कि करीब 40 दिन पहले भी मुकतार के खाने में धीमा जहर दिया गया था जिससे खाना चकने वाले जेल स्टाफ से लेकर मुकतार तक सभी भी मार दो जहर देकर मारने की साधिश के मुकतार के आरोपों के बाद दो डॉक्टरों का पैनल बांदा जेल पहुँचा जेल मैनूल के अधार पर मुखतार का ट्रीटमेंट किया गया मुखतार के चेक अप के बाद उसका बलड टेस्ट कराया गया और अब ये रिपोर्ट कोड को भेजी जाएगी लेकिन डॉक्टरों ने जेल प्रशासन को जो पताया उसके मताबिक रोजा रहने के कारण ऐसा हो रहा है भूग के बाद अचानक ओवर फीडिंग के वज़से मुखतार को दिक्कत हो रही है नाएक प्रक्रिया के तहट जो चीजें आवश्यक होती हैं वो आवश्यक चीजें उपलब इस सरकार ने कराती है गवाह अगर मजबूती से गवाही दे रहे है अब योजन प्रभावी पैर्वी कर रहा है तो मुक्तार का तो यह क्लियर हो चुका है कि अब उनको जेल की सलाखों के बाहर नहीं निकलना है तो अब जो अन्तिम अस्तर के रूप में जो आप कहा रहा है ब्रम्हास्तिया वो सारी चीजें वो इस्तेमाल करेंगे वो एमोश्टनल कार्ड खेलेंगे वो अपने को बिमार बताएंगे क्योंकि उनको ये उम्मीद नहीं थी उनको तो ये था कि दो सल चारतल जेल में रहने के बाद फिर निकल जाएंगे बड़ा प्रद्वन्दी खतम हो गया और एक छत राज रहेगा हमारा एमपार और बड़े रूप में हो जाएगा बादा जेल में मुकतार अंसारी के ट्रीटमेंट के बाद ये तो साफ हो गया कि माफिया डान के हाथ पाउं जहर से ठंडे नहीं हो रहे बलकि अपने अपराहत के सामराज के खंडहर बन जाने और मुकदमों में बैक टू बैक मिल रही सजा से मनबढ मुक्तार का मिजाज ठंडा हो चुका है यूपी में सार्ट से अधिक माफिया इस वक्त सीम योगी आधितिनाथ के रडार पे है और इनी माफियाओं में से एक है माफियाडान मुक्तार अंसारी योगी राज में पिछले 17 महीनों के दौरान मुक्तार अंसारी को कुल 8 मामलों में सजा हो चुकी है और इन मामलों में दो ऐसे केस हैं जिन से उसे उम्रिकाय तकी सजा हुई है बड़ी बात ये है कि जो दूसरों को रुलाता था वो खुद अब्ताल कोट्री में बैट कर आसू बहा रहा है लेकिन चौकाने वारी बात ये है कि मुक्तार अंसारी को जितना डर अपने माफिया राज के खत्म होने का है उससे कही अधिक जिस तरीके से उसे एक के बात एक मामलों में सजा मिलती जा रही है उससे वो डरा हुआ है और माफियाओं के अंदर बैटा हुआ यही डर योगी अधितनात की ताकत है उतर प्रदेश में अतीक के बाद अब मुक्तार ही सबसे बड़ा क्रिमिनल चेहरा है जिसके खिलाफ फिलहाल 65 मुकदमी चल रहे हैं लेकिन हम मुक्तार का भी पर्मनेंट कानूनी हिसाब हो चुका है नौ महीने में मुक्तार को दो बार उम्रकायत की सजा मिल चुकी है 65 में से 7 मामलों में मुक्तार अंसारी को सजा हो चुकी है उसके खिलाफ 19 मामले कोर्ट में फिलहाल विचारा धीन है फर्जी एंबुलेंस केस में 12 बंकी के MPMLA कोर्ट में अब 29 मार्च को अगली सुनवाई होगी दो मार्च को एक और गैंगस्टर केस में आजमगर MPMLA कोर्ट में सुनवाई होनी है ये मामला साल 2003 में जेलर को धमकाने और रिवॉल्वर तानने का है योगी आदितनात के राज में मुक्तार की माफिया गिरी खत्म हो चुकी है उसके दहशत का किला ध्वस्त हो चुका है सितारे गर्दिश में हैं लगातार हो रही सजा से मुक्तार इस खदर बॉखलाया है कि कभी अदालत में रहम की अपील कर रहा है तो कभी जेल प्रशासन और राज सरकार पर हत्या की साज़िश रचने के संगीन इलसाम लगा रहा है यहां से लेकर सुप्रीम कोट तक जो है उनके लड़के जो है उमर अंसारी द्वारा जो है मारनी उच्चतम जाले में भी प्रातिना पत्र दिया गया है कि सरकार द्वारा जो है इसमें उनके जो बिरोधी है वो लोग जो है साजिस करके उनको जेल में ही माना चाहते हैं और उतर प्रदे सरकार में अभी तक लगभग पांच-छे हत्याएं जेल में हो चुपी मुखतार अंसारी के वकील के इस बयान को सुनकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि I.S.191 गैंक के सरकना मुखतार का एमोशनल ब्रेकडाउन रुक नहीं रहा उसके दिल में खौफ बैठ गया है